हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों के काफी सारे कमेंट आ रहे थे कि प्रोफेशनल फोटोकॉपियर मशीन के बारे में बताइए कि हमें प्रोफेशनल फोटोकॉपियर मशीन लेनी है, यानी कहने का मतलब जो बड़ी बड़ी फोटोकॉपियर मशीन होती हैं उसके बारे में आप लोगों ने पूछा था। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि टेक्नोलॉजी बहुत आगे बढ़ती जा रही है। एक से एक प्रिंटर आपको कंपैक्ट साइज में आने वाले हैं। जो प्रोफेशनल प्रिंटर्स होते हैं उनका लोड यानी कि पावर कंजप्शन इतना ज्यादा होता है कि अगर लाइट नहीं है तो आपको जनरेटर चलाना पड़ता है, क्योंकि इन्वर्टर से वो सब नहीं चलते। तो इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे बिल्कुल प्रोफेशनल लेवल के प्रिंटर के बारे में, जिसे आप बिल्कुल इन्वर्टर पर चला सकते हैं और बिल्कुल वो सारे के सारे टेक्नोलॉजीज, उससे भी कहीं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ में प्रिंटर आया हुआ है, जिसे आप बिल्कुल इन्वर्टर पर चला पाएंगे। बहुत ही कम पावर कंजप्शन है इसके अंदर, जिसे आप बिल्कुल इजीली इन्वर्टर पे चला सकते हैं। बहुत ही ज्यादा आपके पास फोटोकॉपी का काम आता है या फिर बल्क में आपको प्रिंट आउट निकालना होता है तो ये प्रिंटर आपके लिए है। मार्केट में दुकान, कहीं कोर्ट कचहरी के आसपास दुकान है, फटाफट प्रिंट आउट चाहिए, बहुत ही ज्यादा प्रिंट आउट आपको चाहिए, तो ये प्रिंटर आपके लिए है, ये फोटोकॉपी मशीन आपके लिए है, जिसके बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। तो प्लीज वीडियो को अभी से लाइक कर दें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही आपके काम के होने वाली है। आपके एक लाइक से हमें बहुत बड़ा मोटिवेशन मिलता है, तो हम एक से एक वीडियोस लेकर के आ पाते हैं। तो आइए समझते हैं। तो इस प्रिंटर की सबसे खास बात मैं बताना चाहूंगा कि अभी तक जितने सारे प्रोफेशनल प्रिंटर आप लोगों ने देखा होगा वो सारे के सारे लेजर प्रिंटर होते हैं, उसके अंदर पाउडर इंक डलता है, लेकिन इसके अंदर इंक डलेगा, इसके अंदर पाउडर नहीं, इसके अंदर इंक डलेगा। ये इंक टैंक प्रिंटर है, इंक टैंक फोटोकॉपियर मशीन है, और वो भी वाटरप्रूफ इंक टैंक। जो पहले के इंक टैंक प्रिंटर हुआ करते थे उस पर पानी का बूंद पड़ते ही वो इंक फैल जाते थे, लेकिन ये जो इंक टैंक प्रिंटर है ये वाटरप्रूफ है। इस पर पानी का ड्रॉप डलने के बाद भी पेपर गलेगा, लेकिन प्रिंट पर कोई भी असर नहीं पड़ने वाला है। ऐसी टेक्नोलॉजी के साथ में ये प्रिंटर निकाला हुआ है, जो कि लेजर प्रिंटर से भी बेहतर क्वालिटी आपको देने वाला है। और भी इसके बहुत सारे खास बात हैं। तो सबसे पहले प्रिंटर के बारे में बताएं, प्रिंटर मॉडल कौन सा है, तो यह है एप्सन का इको टैंक एम पंद्रह एक सौ चालीस मॉडल। ये बिल्कुल न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ में आया है। अब ये ऑनलाइन दिखा नहीं रहा है, लेकिन ऑफलाइन मार्केट में ये बिक रहा है। आप ऑफलाइन अपने लोकल मार्केट में ट्राई करें, जहां भी एप्सन का डीलर है वहां पर जाकर के बात करें, आपको मिल जाएगा, क्योंकि मार्केट में काफी लोगों के पास ये दिखने लगा है। लोग बहुत ही ज्यादा सेटिस्फाइड है इसके रिजल्ट से, इसके काम से। बाकी के फीचर्स की अगर हम बात करें तो प्रिंट टाइप, चूंकि इंक टैंक प्रिंटर है मैंने बताया ही। फंक्शनैलिटी की बात करें तो प्रिंट, स्कैन, कॉपी और डबल एडीएफ है इसके अंदर, यानी कि आप दोनों साइड अगर ऑटोमेटिक स्कैन करना चाहते हैं, बहुत ही ज्यादा आपका फोटोकॉपी आता है दोनों साइड करने के लिए, तो इसका जो एडीएफ है, डबल एडीएफ टेक्नोलॉजी, उसके अंदर क्या है, आप डबल साइड का पेज अगर आप रखते हैं तो अंदर ले जाएगा और दोनों ही साइड स्कैन करके आपको आउटपुट प्रिंट आउट निकाल देगा। जबरदस्त प्रिंटर है। उसके बाद जो है पेपर साइज की बात करें तो सारे पेपर को सपोर्ट करेगा A three, A three plus, A four, और स्क्रीन पर देख सकते हैं सारे के सारे पेज ये लेगा। जिन जिन पेज को बड़ी मशीन जो है लेती है उन सारे पेजेस को ये जो है सपोर्ट करेगा। तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। अगर सारे पेज के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर आ रहा होगा सारे पेज के साइजेस। कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई और WiFi direct, ethernet and free mobile printing app के साथ में ये आ रहा है। यानी कहने का मतलब इतना इजी है कि कोई भी अगर व्हाट्सएप वगैरह में कोई इमेजेस लेकर के आ रहा है, आपसे प्रिंट करने के लिए कह रहा है, आपको फोटोकॉपी करने के लिए कह रहा है, आपके व्हाट्सएप पर भेज दिया तो फटाक से आप मोबाइल से ही डायरेक्टली आप प्रिंट आउट इससे निकाल सकते हैं। बिल्कुल भी टेंशन नहीं है, बिल्कुल भी आपका समय लगने वाला नहीं है। हर जगह से जैसी सुविधाएं हो आपको वैसे आप इसके अंदर प्रिंट आउट दे सकते हैं। फुल्ली लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से लेस ये प्रिंटर है। पेज यील्ड की बात करें तो नया प्रिंटर लेने के बाद जो है आपको 4900 पेज निकालेगा, वो भी बिल्कुल वाटरप्रूफ, और बाद में जो है 112 नंबर का इको टैंक पिगमेंट इंक बोतल लगेगा, जो ये बोतल से जब आप इसको रिफिल करेंगे तो वो निकाल करके देगा 7500 पेज निकाल करके देगा। प्रिंट रेजुलेशन की बात करें तो 4800 इंटू बारह सौ डीपीआई का रेजुलेशन आपको मिलने वाला है। पेपर ट्रे कैपेसिटी की बात करें तो 250 प्लस 250 दो ट्रे इसके अंदर मिलेगा, जो दोनों में ढाई ढाई सौ पेज आएगा, यानी 500 पेज जो है इसके अंदर, इसके ट्रे के अंदर आएगा। वो भी आपको टेंशन नहीं है बार बार पेपर लगाने की। तो एक रिम को जो है आप एक ही बार में लगा पाएंगे। और एडीएफ के अंदर जो है 50 पेज लग जाता है, ये भी आपकी टेंशन खत्म है। 50 पेज लगा दीजिए और वो सारा का सारा जो है स्कैन करेगा, बारी बारी से बारी बारी से सभी पेज को स्कैन करके आपको दे देगा, यानी कि जबरदस्त क्वालिटी इसके अंदर है। आउटपुट ट्रे कैपेसिटी की बात करें तो 125 सीट जो है आउटपुट में रख पाएगा। और पेपर मोटाई की अगर हम बात करें, पेपर वेट की, तो चौसठ जीएसएम से लेकर के 255 जीएसएम पेपर को ये ले पाएगा, यानी कि मोटे से मोटे पेज भी आप इसमें आप दे सकते हैं। आप सोच सकते हैं कितना पावरफुल प्रिंटर ये हो सकता है। उसके बाद प्रिंट स्पीड की बात करें तो 25 पेज पर मिनट है, जो कि एक बहुत अच्छी स्पीड है एक प्रोफेशनल प्रिंटर के लिए। डुप्लेक्स प्रिंटर की अगर हम बात करें स्पीड की, तो डुप्लेक्स यानी कि दोनों साइड अगर प्रिंट करना चाहते हैं तो ए फोर साइज अगर निकालते हैं तो 16 पेज पर मिनट निकलेगा। और पैनल इस पर मिल जाता है टच स्क्रीन का, जहां से आपको सारे ऑप्शंस मोड वगैरह सेलेक्ट करना है। आईडी अगर प्रिंट करना है तो आईडी के लिए बिल्कुल स्पेशल इसमें मोड दिया हुआ है, जिसको यूज करके आप आईडी को प्रिंट कर लेंगे, बिल्कुल भी फटाफट आपका काम होने वाला है।
ड्यूटी साइकिल की बात करें तो अनलिमिटेड है, बिल्कुल भी जितना चाहे उतना प्रिंट कर सकते हैं। प्रोडक्ट वेट की बात करें तो 20.2 केजी वेट है, यानी कि बीस सवा बीस किलो इसका वजन है। और प्राइस की बात करें तो एक बार जरूर आप जो है लोकल अपने यहां एप्सन डीलर्स से मिलें, वहां पर आप इसकी बात करें तो आपको सही इसकी कॉस्टिंग पता लग सकती है, क्योंकि जो लोग प्रोफेशनल फोटोकॉपियर मशीन लेना चाह रहे हैं वो सारे प्रोफेशनल फोटोकॉपियर मशीन से ज्यादा सुविधा मिल सकती है और ये उससे काफी सस्ता भी आपको मिल सकता है। सबसे बड़ी बात कि ये इन्वर्टर पर चल सकता है और काम सारे के सारे वो करेगा जो आपका प्रोफेशनल बड़ी बड़ी मशीनें करती हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। आपका दिन शुभ हो।